Hello and once again welcome to my channel Ye Zindagi IELTS. If you are new upon my channel please subscribe and hit the bell icon. Student इस वीडियो में हम बात करेंगे अप्रैल 2021 को कौन सी डेट अवेलेबल है और किस दिन एग्ज़ाम का लेवल कैसा रहेगा। एक और चीज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी स्टूडेंट, एग्ज़ाम के लेवल की प्रेडिक्शन पिछले फोर फाइव मंथ्स के एग्ज़ाम के ट्रेंड को देखा जाता है, उसको एनालाइज किया जाता है, उस बेसिस पे प्रेडिक्शन प्रिपेयर होती है। चलिए देखते हैं कौन-कौन सी डेट्स अवेलेबल हैं और कौन सा एग्ज़ाम का लेवल कैसा रहेगा। स्टूडेंट, दो डेट्स हैं जिसमें सिर्फ एकेडमिक का एग्ज़ाम है और दो डेट्स हैं जिसमें एकेडमिक प्लस जनरल ट्रेनिंग का कंबाइन एग्ज़ाम है। Tenth April, seventeenth April, twenty fourth April and twenty ninth April ये डेट्स अवेलेबल हैं, जिसमें फर्स्ट और लास्ट एग्ज़ाम यानी कि टेंथ अप्रैल और ट्वेंटी नाइन्थ अप्रैल को जो एग्ज़ाम होने वाला है उसमें सिर्फ आइल्स का एकेडमिक का एग्ज़ाम कंडक्ट होगा। टेंथ अप्रैल को जो एग्ज़ाम का लेवल है वो मॉडरेट रहेगा। फर्स्ट एग्ज़ाम के लेवल में रीडिंग और राइटिंग का लेवल मॉडरेट टू टफ के बीच में रहता है। Seventeenth April and twenty fourth April को जो कंबाइन एग्ज़ाम होते हैं उसमें कंबाइन एग्ज़ाम में ये देखा गया है कि लिसनिंग का लेवल इजी रहता है। तो अगर आपकी लिसनिंग में प्रॉब्लम है तो सेवनटीन्थ या ट्वेंटी फोर्थ में से कोई भी डेट बुक करवा सकते हैं। सेवनटीन्थ अप्रैल और ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल को लिसनिंग का लेवल इजी रहने की पॉसिबिलिटी है। लास्ट एग्ज़ाम है that would be on twenty ninth April. Twenty ninth April को सिर्फ एकेडमी का एग्ज़ाम कंडक्ट होने वाला है और ये स्टूडेंट लास्ट एग्ज़ाम है, ये तो आ, थोड़ा सा मुश्किल ही देखा गया है। लास्ट फोर फाइव मंथ्स का ट्रेंड देखें तो लास्ट जो एग्ज़ाम होता है मंथ का वो ट्रिकी रहता है, उसमें राइटिंग का भी जो लेवल है उसमें टफ देखा गया है। और आपको कोई डाउट है तो कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good luck, bye bye.